अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे नोड सर्वर में डेटाबेस का यूज़ करेंगे और डेटाबेस के लिए हम यहाँ पर MongoDB database का यूज़ करने वाले हैं। अब इसके अंदर आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, एक तो आप लोकली अपने सिस्टम में MongoDB को डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं एज अ लोकल होस्ट, या फिर आप जो है इसका क्लाउड सर्वर भी यूज़ कर सकते हैं। क्लाउड में देखिए हमको पाँच सौ बारह एम बी फ्री मिलता है। जैसे कि आप ट्राई फ्री पर क्लिक करेंगे तो आपको इसमें साइन अप करना पड़ता है। अगर आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है तो डायरेक्ट आप लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको लोकल यूज़ करना है तो आप प्रोडक्ट्स पर क्लिक करिए, उसके बाद में आपको जाना है कम्युनिटी सर्वर पर और उसके बाद में नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करिए और फिर जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके हिसाब से आप एम एस आई या फिर जिप फाइल डाउनलोड कर सकते हैं और फिर उसको इंस्टॉल कर सकते हैं अपने सिस्टम में। इंस्टॉल करने के बाद इसका लोकल होस्ट आप यूज़ कर सकते हैं एज अ डेटाबेस, यानी ये जो डेटाबेस रहेगा वो आपके सिस्टम में लिमिटेड रहेगा और अगर आप क्लाउड यूज़ करेंगे तो आप ये डेटाबेस कहीं से भी यूज़ कर सकते हैं। प्राइसिंग अगर आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको फ्री टीयर भी मिलता है, यानी पाँच सौ बारह एम बी आपको देखिए यहाँ पर शेयर्ड में फ्री मिलता है, जो कि इनफ है। पाँच सौ बारह एम बी बहुत होता है क्योंकि यहाँ पर हम हॉबी प्रोजेक्ट्स देख रहे हैं और नॉर्मल प्रोजेक्ट भी पाँच सौ बारह एम बी में रन हो जाता है। सो don't worry, जब आप कंपनीज में काम करेंगे तो आपको बाद में डेडिकेटेड या फिर सर्वरलेस फंक्शंस मिलेंगे, वो आपको कंपनी प्रोवाइड करेंगी। अभी आप शेयर्ड वाले पार्ट को देख सकते हैं। यहाँ पे आप अकाउंट क्रिएट करिए, ट्राई फॉर फ्री, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको साइन अप के लिए पूछेगा। हमारे केस में देखिए हमारे पास ऑलरेडी इसका अकाउंट है, तो मैं क्या करूँगा, डायरेक्ट साइन इन पर क्लिक करूँगा और ऑटोमेटिकली यहाँ पर मैं लॉगिन हो जाऊंगा। कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस नजर आएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी लॉगिन हूँ दूसरे टैब में, तो ये मुझे डैशबोर्ड पर ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट कर लेगा। अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो थोड़ा सा इंटरफेस यहाँ पर आपको अलग देखने मिल सकता है, क्योंकि मेरे केस में ऑलरेडी यहाँ पर क्लस्टर है। क्लस्टर का मतलब क्या है कि आपको एक पाँच सौ बारह एम बी का जो है डेटाबेस मिल जाता है, जिसके अंदर आप अपने छोटे छोटे डेटाबेस या फिर कह लीजिए जितने भी आपको डेटाबेस बनाने हैं इस पाँच सौ बारह एम बी तक के अंदर कितने भी अनलिमिटेड डेटाबेस बना सकते हैं। हालांकि परफॉर्मेंस थोड़ी सी स्लो होंगी, लेकिन इतना कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि देखिए MongoDB database क्या है, नो सीक्वल पे काम करता है और नो सीक्वल में क्या होता है, की वैल्यू पेयर्स होते हैं, तो इनका साइज काफ़ी केबी में होता है। ठीक है, नॉर्मल अगर आप एस क्यू एल का यूज़ करेंगे ना तो उसमें हमको स्ट्रक्चर बनाना पड़ता है, यहाँ पे ऐसा नहीं है। डायरेक्टली हम क्या कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट बना सकते हैं जेसन का और उसके अंदर कोई भी डेटा को इजीली मैनेज कर सकते हैं। I hope आपको थोड़ा बहुत बेसिक इसका पता होगा, नहीं भी पता होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्टली हम इसका यूज करने वाले हैं तो आपको इजीली समझ में आएगा। इसके बाद में देखिए आप क्रिएट पर क्लिक करिए। अगर आपने क्लस्टर अभी तक क्रिएट नहीं किया है ना तो यहाँ पर शेयर्ड पर क्लिक करिए। उसके बाद में आपको यहाँ पर सर्वर सेलेक्ट करना है, तो cloud server A W S enough है, बहुत अच्छा चलता है, तो आप बाय डिफॉल्ट रहने दीजिए। उसके बाद में आपका जो भी रीजन है यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मेरे केस में मुंबई नियरेस्ट है तो यहाँ पर मैं मुंबई सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में फिर यहाँ पर सैंडबॉक्स में देखिए आपको क्लस्टर टीयर पूछता है, जो कि हमारे केस में फ्री है, इसको आपको एज it is रखना है।
और हाँ, एक अकाउंट से आप सिर्फ एक ही जो है फ्री क्लस्टर क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद में देखिए बैकअप सेटिंग्स है, तो इसको ऑन मत करिए, फिर ये ज़्यादा डेटा खाएगा और पाँच सौ बारह एम बी जल्दी आपकी जो है ख़त्म हो जाएंगी, तो आप इसको अनचेक रखिए। उसके बाद में क्लस्टर डिटेल्स है, यहाँ पे आप इसका नाम चेंज कर सकते हैं, रहने दीजिए, बाय डिफॉल्ट कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ता है। उसके बाद में इस क्रिएट वाले बटन पर क्लिक करिए तो आपको कुछ इस तरीके से क्लस्टर देखने मिल जाएगा। और यहाँ पर थोड़ा सा स्टेटस भी बताता है कैसे ये परफॉर्म कर रहा है, तो एनालिटिक्स अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए सिक्योरिटी में जाना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क एक्सेस का, इस पर क्लिक करिए और अपना जो भी I P address है ना उसको वाइट लिस्ट करिए। जैसे कि मेरे केस में देखिए मैंने लोकल होस्ट को भी यहाँ पर वाइट लिस्ट किया हुआ है। क्यों? क्योंकि देखिए हमारा जो I P address रहेगा हम लोकल सिस्टम पे यूज़ कर रहे हैं और लोकल सिस्टम का कोई I P address नहीं होता है, क्योंकि आप दूसरे सिस्टम में भी क्या करेंगे, एन पी एम रन कमांड लिखेंगे। अब उसका I P fix नहीं रहता है, अगर आपका नेटवर्क चेंज होता रहता है बार बार तो फिर इससे हमको प्रॉब्लम होगी। अगर आप यहाँ पे देखिए, मैं एक ऐड करके बताता हूँ, ऐड I P address, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है ऐड करंट I P address. अगर आप ये करेंगे ना इस पर क्लिक तो आपका I P यहाँ पे शो करेगा। देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से मेरे केस में शो कर रहा है। लेकिन अगर आप इसका यूज करेंगे तो फिर अगर आपका I P change हो जाएगा तो फिर आप इस डेटाबेस को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। सो मेक श्योर आप क्या करें, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। यहाँ पे जीरो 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 कुछ इस तरीके से ऐड करें, मैं इसको बड़ा करके बता देता हूँ, एडिट, और यहाँ पे आपको क्या करना है, zero dot zero dot zero dot slash zero. इसका मतलब क्या होता है, लोकल होस्ट, यानी कहीं से भी हम इस डेटाबेस को एक्सेस करना चाहते हैं, हमारे पास यूजर नेम और पासवर्ड रहेगा तो हम इसको कहीं से भी एक्सेस कर पाएंगे। इसके बाद में आप क्या करेंगे, यूजर भी क्रिएट करेंगे। सो डेटाबेस एक्सेस का मेन्यू मिलेगा, इस पर क्लिक करिए और इसमें आपको जो है यूजर और पासवर्ड क्रिएट करना है। और उसके बाद में आपको जो है परमिशन अलाउ करनी है, जैसे कि रीड एंड राइट की परमिशन आपको देना है। आप चाहे तो न्यू यूजर भी क्रिएट कर सकते हैं। इस ऐड न्यू डेटाबेस यूजर पर क्लिक करिए, यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, न्यू यूजर क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से आप इसको परमिशन देंगे, देखिए ऐड बिल्ट इन रोल, फिर इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिलता है read and write to any database, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पर ओनली रीड एंड डेटाबेस करेंगे ना तो फिर आप इसमें कोई भी क्रड ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। उसके बाद में आप ऐड यूजर पर क्लिक करिए तो न्यू यूजर क्रिएट हो जाएगा। अब जैसे ये सारी चीजें हो गई, उसके बाद में आप वापस आएंगे डेटाबेस पर और यहाँ पे हमको देखिए कनेक्ट का ऑप्शन मिलता है। और अगर यहाँ पे ब्राउज कलेक्शन पर क्लिक करें ना, ये भी बता देता हूँ मैं आपको, ब्राउज कलेक्शन पर क्लिक करेंगे तो जितने भी डेटाबेस इस क्लस्टर के अंदर रहेंगे वो शो करेगा। देख सकते हैं आप यहाँ पर जितने भी एप्लीकेशन में डेटाबेस रहेंगे वो यहाँ पर शो करेंगे। आप मैनुअली भी डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं लेकिन उसकी जरूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, डायरेक्टली कनेक्शन स्ट्रिंग की मदद से, क्योंकि नो सिक्वल डेटाबेस है ना तो आपको क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे डेटाबेस से कनेक्शन स्टैब्लिश होगा और कनेक्शन स्ट्रिंग में जो भी डेटाबेस का नाम रहेगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। अब कनेक्शन स्ट्रिंग कहाँ से लेंगे, सो आपको जाना है वापस से डेटाबेस में और उसके बाद में फिर कनेक्ट का ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पर क्लिक करिए।
उसके बाद में आपको बताना है कि कैसे आपको कनेक्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर कॉम्पस पर क्लिक करेंगे क्योंकि कनेक्शन स्ट्रिंग इसमें अच्छा खासा मिल जाता है। और यहाँ पे I have MongoDB Compass install. और हाँ, आप कॉम्पस भी इंस्टॉल कर सकते हैं। ये एक जी you I tool है जिसमें आप सारे डेटाबेस को देख सकते हैं क्रिएट हुआ है या नहीं। कैसे डाउनलोड करना है बहुत सिंपल है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, प्रोडक्ट्स में आपको जो है MongoDB कॉम्पस भी मिल जाएगा, उसको डाउनलोड करिए। मैं एक काम करता हूँ, आपको बता देता हूँ थोड़ी देर में। देखिए यहाँ पे हमको एक कनेक्शन स्ट्रिंग मिल गया। इस कनेक्शन स्ट्रिंग को आपको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना यूजर नेम ऐड करना है। मेरा मत कॉपी करिए, मैं हाइड कर दूंगा। और यहाँ पर पासवर्ड ऐड करना है और उसके बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ पर स्लैश के बाद में डेटाबेस का नाम लिखेंगे, जैसे कि मैं बता देता हूँ। कनेक्शन स्ट्रिंग को कॉपी करने के बाद आप क्या करेंगे, डॉट ई एन वी की फाइल में आएंगे और यहाँ पे आपको क्या करना है, एक न्यू वेरिएबल क्रिएट करना है जिसका नाम हम रखेंगे मोंगो अंडरस्कोर you R L. फिर इसके बाद में इक्वल लगा के उसको पेस्ट कर लेंगे, तो ये रहा हमारा यू आर एल। इसके बाद में स्लैश लगाना है और उसके बाद में यहाँ पर डेटाबेस का नाम लिखेंगे, जैसे कि मैं लिख लेता हूँ फूड ऐप। सेव कर लेते हैं इसको। जैसे आप डॉट ई एन वी में चेंजेस करेंगे सर्वर को आपको फिर से रीस्टार्ट करना पड़ता है। अब हम क्या करेंगे, इस डेटाबेस को कनेक्ट करेंगे हमारे नोड सर्वर के साथ में। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कॉन्फ़िग के अंदर एक न्यू फाइल बनाएंगे जिसका नाम हम रखेंगे D B dot J S, यानी डेटाबेस को हमको इसमें यूज करना है। इस फाइल की मदद से हम क्या करेंगे, डेटाबेस को कनेक्ट करेंगे। और डेटाबेस को कनेक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर mongoose package का इस्तेमाल करेंगे। देखिए आप डायरेक्टली MongoDB का पैकेज भी यूज कर सकते हैं, लेकिन mongoose package में आपको काफ़ी सारे फंक्शंस मिल जाते हैं जिससे आप इजीली जो है MongoDB database से कनेक्ट हो सकते हैं। आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट इसकी वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, या फिर आप N P M J S पे भी इसको सर्च कर सकते हैं। mongoose documentation आपको मिल जाएगा कैसे इसको यूज करना है। पहले इसको रिक्वायर करना पड़ता है, उसके बाद में फिर आप इसको कनेक्ट फंक्शन की मदद से अपने डेटाबेस के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। फिर आप जो है स्कीमा डिजाइन कर सकते हैं और उसकी मदद से फिर क्रड ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो चलिए हम क्या करेंगे, पहले शुरू जो है ना इसको इंस्टॉल कर लेंगे। रीड the docs पर क्लिक करिए, सारा जो है कोड आपको मिल जाएगा, क्या क्या चीज़ें ये सपोर्ट करता है और आप इसको कैसे इनहेंस कर सकते हैं, सारी ए पी आईज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। जैसे कि स्कीमा टाइप, यहाँ पर कौन से स्कीमा को ये सपोर्ट करता है, string, number, date, buffer, boolean etcetera. Models कैसे क्रिएट करेंगे, मॉडल के ऊपर सिंपली क्लिक करना है और इस तरीके से आप जो है मॉडल को क्रिएट कर सकते हैं, जो कि आगे हम देखेंगे, लेकिन स्टिल एडवांस में आपको देखना है तो आप इसको देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें इसके साथ में आपको मिल जाती है। इंस्टॉलेशन कमांड आप डायरेक्ट भी टाइप कर सकते हैं क्योंकि इतना कुछ हार्ड नहीं है। चलते वी एस कोड में और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको इंस्टॉल कर लेंगे। पहले शुरू N P M I Mongo इतना लिख के एंटर प्रेस करिए तो ये पैकेज आपके नोड के एप्लीकेशन में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। छोटा पैकेज है, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। देख सकते हैं ये पैकेज इंस्टॉल हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, फिर से सर्वर को भी रन कर देता हूँ, N P M run server.
तो देखिए यहाँ पर हमारा सर्वर भी रन हो चुका है। इसको थोड़ा सा मिनिमाइज करते हैं और D B dot J S में हम क्या करेंगे, पहले शुरू mongoose को इंपोर्ट कर लेंगे। So const mongoose equal to require of mongoose। तो mongoose में से हमने mongoose को इंपोर्ट कर दिया। यहाँ पे एक फंक्शन हम क्रिएट करने वाले हैं MongoDB database connection के लिए। तो यहाँ पे मैंने लिखा, कमेंट बना लिया, आप कुछ भी लिख सकते हैं अगर आपको लिखना है तो। और एक न्यू फंक्शन बना लेंगे, साथ ही मैं इसको एक्सपोर्ट भी कर देता हूँ, एक्सपोर्ट कॉन्स्ट, या फिर नीचे भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो फंक्शन बना लेता हूँ, नीचे एक्सपोर्ट कर दूंगा, ठीक है। सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कॉन्स्ट, इसका नाम हम रखेंगे connect D B equal to arrow function, और इस एरो फंक्शन को हम क्या करेंगे, एसिंक फंक्शन बना लेंगे। आप चाहे तो then chain block भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा ईजी पड़ता है। इसमें हम क्या करेंगे, ट्राई और कैच ब्लॉक का इस्तेमाल करेंगे। सो, यहाँ पे आपको लिखना है ट्राई और कैच ब्लॉक। कैच में सिंपल हम क्या करेंगे, कंसोल डॉट लॉग कर देंगे और यहाँ पे मैसेज मैं ऐड कर देता हूँ डीबी एरर, यानी डेटाबेस एरर, और उसके बाद में जो भी एरर है उसको एज it is यहाँ पर पास करा देता हूँ। साथ ही में हम क्या करेंगे, कलर्स पैकेज को भी यहाँ पर इंपोर्ट कर देंगे। So const colours equal to, फिर रिक्वायर कर लेंगे कलर्स वाले पैकेज को। तो आप क्या करें, यहाँ पर कलर्स को इंपोर्ट कर लें और इसके बाद में कॉमा लगा देंगे। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको कर लेता हूँ बीजी रेड कर लेंगे इसको, यानी बैकग्राउंड रेड में शो करेगा। सेव करके एक बार देख लेते हैं, अभी तो कुछ भी यहाँ पर शो नहीं करेगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ट्राई में जो है ना mongoose की मदद से जो है कनेक्शन स्टैब्लिश करेंगे। तो आप इसको वेरिएबल में भी स्टोर करा सकते हैं या फिर डायरेक्टली अगर आपको करना है तो डायरेक्टली भी आप लिख सकते हैं। जैसे कि मैं डायरेक्टली अवेट कर लेता हूँ। अवेट किस चीज़ का करेंगे, mongoose की मदद से हम क्या करेंगे, यहाँ पर डेटाबेस कनेक्शन स्टैब्लिश करेंगे। तो इसके अंदर बहुत से मेथड्स आपको मिल जाते हैं, हम यहाँ पर कनेक्ट मेथड का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद में जो भी आपका डीबी का यूआरएल है इन्वायरमेंटल वेरिएबल फाइल में, ईएनवी फाइल के अंदर जो भी है ना, तो उसको आपको यहाँ पर ऐड करना है। तो हम लिखेंगे process dot E N V dot फिर मोंगो अंडरस्कोर यूआरएल, ये हमने पास करा दिया। इसके बाद मैं डायरेक्ट कंसोल डॉट लॉग कर लेता हूँ। कंसोल डॉट लॉग में हम क्या करेंगे, बैकटिक का यूज कर लेंगे। सो टैब के ऊपर आपको बटन मिल जाएगा कनेक्टेड टू डेटाबेस, और उसके बाद में डायनेमिक ऑपरेशन यहाँ पर परफॉर्म करेंगे कि कौन से डेटाबेस से कनेक्ट हुआ है। आप अगर लोकल डेटाबेस यूज कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे मैं मोंगो अंडरस्कोर यूआरएल के नाम से बना लेता हूँ इक्वल टू, फिर यहाँ पे आप लिखेंगे H T T P colon slash slash local host colon two seven zero one seven, और उसके बाद में फिर डेटाबेस का नाम जो कि सेम फूड ऐप हम रखेंगे। तो इस तरीके से आपको लिखना है अगर आप लोकल डेटाबेस यूज कर रहे हैं तो। लोकल के लिए आपको कम्युनिटी सर्वर डाउनलोड करना पड़ता है और उसके बाद में फिर इस तरीके से आप उसका यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर जो है क्लाउड डेटाबेस यूज कर रहे हैं, तो इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं। सेव कर लेते हैं वापस से और सर्वर को मैं रिस्टार्ट भी कर देता हूँ क्योंकि ई एन वी फाइल में हमने फिर से चेंजेस किया है। तो सर्वर को मैंने वापस से रिस्टार्ट कर दिया। चलते डी बी में, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए कनेक्शन जब स्टैब्लिश हो रहा है ना तो यहाँ पे कौन सा होस्ट है उसको हम चेक कर लेंगे। सो डॉलर करली ब्रेसेस, उसके बाद में हम मोंगूस का इस्तेमाल करेंगे, मोंगूस डॉट कनेक्शन, उसके बाद में डॉट लगा के आप लिखेंगे होस्ट, तो जो भी होस्ट से कनेक्टेड है ना वो यहाँ पर शो करेगा। इसके बाद में क्या करता हूँ मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, कॉमा लगा देंगे और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ बीजी साइन और एक कलर्स डॉट बीजी साइन हो गया। सो ऐसा भी ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं, सेव कर लेंगे इसको। चलते हैं सर्वर डॉट जे एस की फाइल में और डॉट ई एन वी फाइल के बाद में, यानी जहाँ पर हम कॉन्फ़िगर कर रहे हैं ना इसको, उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर कनेक्शन स्टैब्लिश करेंगे। सो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ डी बी कनेक्शन, कमेंट बना लिया। अब हम क्या करेंगे, सिंपली कनेक्ट डी बी को यहाँ पर कॉल करेंगे और इसको हमने एक्सपोर्ट नहीं किया ना, तो नीचे मैं एक्सपोर्ट कर देता हूँ मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स, या फिर मैं डायरेक्ट एक्सपोर्ट कर देता हूँ, कौन से पहले एक्सपोर्ट लिख लेंगे। सेव। चलते सर्वर जे एस में और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कनेक्ट डी बी। सजेशन आपको शो करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, फाइल ऑटोमेटिकली यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएंगी। देख सकते हैं आप यहाँ पर ये इंपोर्ट हो गई। सिंपली इसको कॉल करेंगे, अब सेव करेंगे तो यहाँ पर कंसोल पे हमको सक्सेस रिस्पॉन्स या फिर अगर कोई एरर आता है तो वो शो करेगा। सेव कर लेते हैं इसको, तो देखिए यहाँ पर एरर है, एक्सपोर्ट ये सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो हम क्या करेंगे इसको रिमूव कर लेंगे और मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे module dot export equal to फिर कनेक्ट डी बी। सेव कर लेते हैं इसको और यहाँ पे हम क्या करेंगे, फिर से इसको इंपोर्ट कर देंगे। सो आप पहले वाला जो इंपोर्ट है इसको रिमूव कर लीजिए और यहाँ से इसको भी कुछ इस तरीके से इंपोर्ट कर लेंगे। अब वापस सजेशन शो कर रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से इंपोर्ट होगा। कॉल कर लेते हैं इसको, सेव। तो देखिए यहाँ पर बराबर से शो कर रहा है और कलर्स का पैकेज बराबर से काम नहीं कर रहा है, तो कलर्स डॉट बीजी साइन है ना, तो डायरेक्ट साइन ऐड करके देख लेंगे, बीजी साइन डायरेक्ट हम ऐड करके देख लेंगे। कलर्स डॉट आ रहा है ना, सो अच्छा हाँ यहाँ कॉमा हो गया ना, इसके बाद में डॉट लगा देता हूँ मैं और यहाँ पे हम लिखेंगे बीजी साइन, सेव। तो देखिए अब बराबर से ये शो कर रहा है। उसी तरीके से यहाँ पे भी हमको जो है ना डॉट लगाना है, फिर उसके बाद में लिखेंगे बीजी साइन, या फिर एरर के लिए तो कोई ज़रूरत नहीं है, तो एरर को मैं एज it is रखता हूँ, बाय डिफॉल्ट वो रेड में शो करता है। तो कुछ इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर इसका कलर और भी चेंज कर सकते हैं, cyan green magenta red white, white ऊपर देख लेते हैं तो वाइट भी ठीक ठाक लग रहा है, देख सकते हैं आप वाइट में कुछ इस तरीके से हमको शो करेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं आप हम जो है क्लाउड डेटाबेस से कनेक्टेड है, इसीलिए जो है क्लाउड क्लस्टर का यू आर एल यहाँ पर शो कर रहा है। अगर आप लोकल होस्ट से कनेक्ट होंगे तो फिर यहाँ पर लोकल होस्ट शो करेगा। तो सक्सेसफुली हमारी एप्लीकेशन जो है MongoDB डेटाबेस से कनेक्ट हो चुकी है। अब नेक्स्ट हम क्या कर सकते हैं, स्कीमा डिजाइन कर सकते हैं और बाकी की फंक्शनैलिटीज पर काम कर सकते हैं।